जय बाबा की, जय करॉली सरकार की, हपी दिवाली, हपी दिवाली आप सभी लोगों को, जूट जाए लाइफ अटाफट, सुबास कुमार जी, हपी दिवाली, हपी दिवाली आप सभी को, कैसे हैं, हपी दिवाली, सुबास कुमार जी, बाबा मात आप लोग के जीवन में ठेज सारी खुश्यां लेके आएंगे, शोल टैलकर, करोली सरकार की जै, हपी दिवाली, हपी दिवाली करन पावर जी, हपी दिवाली, रोहन शर्मा जी, हपी दिवाली, हपी दिवाली, रोहन जी, हपी दिवाली, जै बाबा की, हपी दिवाली, जै बाबा जी की, हपी दिवाली गजानन जी हपी दिवाली आप सभी को धेर सारी सुबकामना है आप सभी लोगों को आप लोगों को विश करने के लिए मैं लाइव आई हूँ आप लोग मेरा परिवार हो और बहुत खुशी होती है आप लोगों से बात करके और आप लोगों से आप लोगों को विश करना अच्छा लग रहा है बहुत लोग दर्बार में मील रहे हैं बहुत अच्छा लग रह है एक कि बाबा ना हर दिवाली अपने शण्डों में जीता है कि अध्लेस राजी हप्पी दिवाली काफी भग दर्बार में है तो सब को जाजा कि हप्पी दिवाली तो नहीं बोल सकने में लेकिन जो मिल रहा है सब को बोल दी वह बहुत कुछी जो लोगा इस दर्बार में कितना उनका स्वभाग गया है कि वह अपनी दिवाली दर्बार में मना रहे है राजेंद्र पटेल जी दिवाली की सूप कामनाए केम छो लिद्दू आज हवन कितने बज़े आप लोग बता देती हूं आज हवन दो बज़े जो आमश्या है आज मौश्या एक पचास को लग जाएगी और दो बज़े से हवन होगा और जो लोग दर्बार से लाइफ देख रहे हैं तो आप लोग भंडारा एक बज़े होगा तो भंडारा आप लोग गरन करिएगा बाकी लोग जो हैं आप लोग घर बैठे हवन का लाब लीजिएगा सुन्दर सिंग जी हपी दिवाली आपको भी दिपावली की धेश सारी सुपकामना है रामकिसोर मंडल जी जै बाबा की जै क्रॉले सरकार की जितेंद्र सुधी जी हपी दिवाली हपी दिवाली हपी दिवाली धन्यवाद बहुत धन्यवाद भाद दुख रहे हैं? छोड़ों हापी दीवाली सचीन राना जी हापी दीवाली मीनु सिंग जी दिपावली की धेर सारी सुप कामना है धन्यवाद अर्चना तीवारी जी कह रही है कि दिपावली की हम पठाके फोड़ेंगे जरूर जरूर फोड़ेंगे आप दरबाहर में रहिए हम मिलेंगे फोड़ेंगे कुंतेजन सर्मा जी कह रहे हैं हपी दीवाली माई हपी दीवाली हपी दीवाली मैं आप लोगों से बाते करती हूँ आप सभी लोग से बाते करती हूँ नाम से तो मैं आप लोग को पहचान लेती हूँ बहुत से बगतों को मैं नाम से पहचानती हूँ कमेंट्स आप लोग के आते रहते हैं तो मैं नाम से पहचानती हूँ लेकिन आप फेस से में पहचानत को नई पैचान पाती हूँ दरभार में आप लोग आते हो जो आप लोग नाम लेते हो कि हम कमेंट करते हैं मेरा नाम यह पैचान पाती हैं बहुत से लोग को मैं नाम से पैचान पाती हूँ जब दरभार आप नाम भी लोग है ना कि हम कमेंट करते हैं तो पैचान जाती आपको दरबार उनको लेकर आना पड़ेगा और गुरुद जी से एक बार मिलना पड़ेगा अगर उनके अंदर कोई चीजे कोई तंत्रमंत्र किया हुआ तंत्रमंत्र की वजह से अगर वो पी रहे हैं तो गुर्दे उसको उतलब बहुत ज्यादा नसा था उनका वो छोड़त नहीं रहते लेकिन दरबार के आठवन आठवन किये यंप्रस्ता अपना कि उसके बाद आज उनका नसा छूड़िया है तो एक बार गुरुजी से आप मिलिएगा आपके भी अगर भाई को किसे तंत्रमंत्रे किया है तो कि भी कट जाएंगे ओम नमस्षिवाय मंगलेश्व प्रशास सिंग जी मेरे मम्मी पपा आप से मिले कल अब भाई के बाल हाँ जी पूनंग जी आपकी पैरेंस मुझे कल मिले वो बाल उतारने के लिए कह रहे थे दरबार में बाल उतारा नहीं जाता है ठीक है फिर भी एक जैश्री गुरुदेव सहाप की जय एनेस गेलोची जय बाबाकी हपी दिवाली जय गुरुदेव सब अच्छे होंगे सब ठीक हो जाएंगे अबाला सम्ब्री जाएंगे अगर आपका बेटा बहुत गुसा करता है संकल भी नहीं करता तो उसका हाथ पकड़के आपके करा करो डेली और उसकी समस्या है आप बोला करो सुक संबुद्धी आपको मिले इस दिवाली पर दुख से मुक्ती मिले इस दिवाली पर मा लक्षमी का असिरवाद हो आपके साथ और लाखो खुश्या मिले इस दिवाली पर सुब दिवाली मनि सिंग जी धन्यवाद आपको भी दिपावली की धेर सारी सुपकामना है जी तोकन रोज मिल रहा है जै प्रकाश जै प्रकाश जै प्रकाश जी हपी दिवाली और आपको भी दिपावली की धेर सारी सुपकामना है पिनोरियाज जी हपी दिवाली क्या उसी दिन गुरु जी से मुलाकात हो जाएगी हम दो बिसंबर के सामको जी हो जाएगी एमर्जंसी टोकन लेंगे तो आपकी मुलाकात उसी दिन हो जाएगी सुन्दर सुन्जी करॉली सरकार की जाए सच्छे दर्बार की जाए महागुरूत रिकालग्य ब्रह्मलीन पंडिश्री राधारमन मिश्रची की जय हपी दिवाली हपी दिवाली रवीवार को आप हवन सुभे सासी 11 बचे के बीच कर सकते हो और साम को भी सासी 11 बचे के बीच कर सकते हो दोनों टाइम में कभी भी आप कर सकते हो सासी 11 बचे का सम तो पकड़ो दूर पकड़े रहो हां ठीक है अब ठीक है अब भी ठीक है अब पास लाओ थोड़ा कमेंट्स तो दिखने चाहिए अगर गुरुजी से मिलना है तो कैसे मिले देखिए आपको दिपेंदर चौहां जी अब दरबार आएंगे तो टोकन की सुविधा है टोकन ले राय दूंगी कि आप दरबार के जो नियम है हवन या नमन पहले आप उस प्रोसेस में आईए वो अपनाईए उससे आप ठीक होंगी गुरुदेव से मिलने से आपकी समस्या हल नहीं होगी ठीक है अगर आपकी बहुत इच्छा है कि गुरुदेव के दर्शन करने है तो आ ना चाहते हूं पर दबार की विदियों का आप आपञेये है आपी दिवाली हैं हहपी दिवाली हमा एक अश्विनिः श्रिवास्तो है स्य तब्षा एब भासता है ला लेकिन आप तो खकन लेना ही पड़ेंगा जो नियम सभी के लिए वो आपके लिए भी रहेगा ठीकें आपकी पैंनस में अभी कुछ किया नहीं है हवननन तो खळ नमन करते रहे फ़न कर रहे donc लेकशंग का बारी जफक्तों कमारी थी अफ़ी धी तोड़ देख अपी दिवाली अपी दिवाली मिश्रा पंडिशी अपी दिवाली दीदी टोकन कितने का मिलता है और एमर्जंसी कितने का मिलता है देखिए टोकन जो है वो 2100 रुपे का है एमर्जंसी टोकन 200 रुपे का है बाकि जो रेगुलर टोकन है वो 590 वाला है देखिए अगर आके पापा दारू पीते हैं दरबार भी नहीं आना चाहते हैं तो बीना डॉक्तर के पास जाए इलास तो होगा नहीं डॉक्तर के पास तो आना ही पड़ेगा आपको तो उनको लाना ही पड़ेगा कैसे डिखा के लाई ए आप रॉली सरकार कीजहाए हपी दीवाली पाप्गदाजी हपी दीवाली तेस गल्यानी हपी दीवाली तेस भाई केंचो माईडीगी आपने मुझे वाट्सअब ग्रूप में एड्ड नहीं किया रोशन देखिए वाट्सअब भया नहीं ही ठीके लेकिन आपको WhatsApp नमबर आप देखेंगे तो Community Post के अंदर मैं आप लोगों को मेरा नमबर दे दूँगी जो लोग Join Member है उनके लिए सभी के लिए नहीं है तो उसमें नमबर मिलेगा Community Post के अंदर तो वो नमबर लेके आप WhatsApp करिए और कोई ग्रूप तो मैंने बनाया नहीं है लेकिन मैं यह सोच रही हूँ कि यह क्या कहते हैं अपना Broadcast Create खुरोंगी और आप जो लोग Join Member उनको Message करती रहूंगी देखिए Cake आप खा तो सकते हो लेकिन पहले आप Confirm कर लो कि वो एगलेस है की नहीं है ठीक है Hello Dear चंद्रभान सिंग्जी हपी दिवाली सब को दर्बार को प्रणाम गुर्देव को प्रणाम What's up ग्रूप नहीं है यह मेरा हपी दिवाली हपी दिवाली सभी को केक अब तो मैं आप लोग को यहीं राय दूंगी कि केक से थोड़ा दूर रहों क्योंकि बीना मतलब ज्यादा तर केक जो है वो अंडे से बनते हैं तो आप थोड़ा एडवांस में ओडर दे दीजिए संभीत साउजी धन्यवाद धन्यवाद आप लोग का प्यार आपकी सोटी बहन पर आप बनाए रखिएगा ओम नमस्षिवाए एंड क्या है एंट्रेस थापना हो चुकिये एंट्री की यंद्र स्वाब्ध अपी दिवाली एपी दिवाली हपी दिवाली सभी को जै गुरुदेर अपी दिवाली जी जै गुरुदेर जै गुरुदेर हपी दिवाली अर्जी बंधन लगने के बाद क्या क्या है अथफूट हवन भर पर कर सकते हैं दिना दर्बार दर्बार जाती है जी आठो हवन बराबर कौन यह रजत मंडल जी तो जी रजत मंडल जी आप आठो हवन घर पर कर सकते हैं लेकिन एक बार दर्बार आठजी बंधन आप कर लिए तो होँग देकर चले जाए और आप जो होँग हम घर पर करिए पांच वन-फांच दिन में करिए उसके पीमिंबाद56 करिए एक अमावस देखिए अमावस के एक दिन बाद आप आट वहाँ मेंटर के सापना कर लघर दर बार एक बार आये संक्ल कि लेने की लिए और गुदे पुष्षेन सर्माजी, हप्पी दिवाली और अल मेंबर्स, हप्पी दिवाली, करॉली सरकार की जय, करॉली सरकार की तरफ से दरबार की तरफ से आप सभी को मेरी तरफ से हप्पी दिवाली को धेश शारी सुव कामना है, हप्पी दिवाली, हप्पी दिवाली, हप्पी मार करें दीदी मैं आपसे मिलना चाहता हूं भाइया दर्बार आए अवश्य मिलेंगे आपको जोड़ी सपोर्ट चाहिए कुछ पूछना है जानकारी चाहिए तो मैं आपको अवश्य दूंगी करावली सरकार की जय प्रभाद भाइया जय बाबा की अपी दिवाली जय पावली के देश सारी सुपकामनाय मोनु यादो जी थैंक्यू मेरी मच्छ धन्यवाद धन्यवाद आप मवश्या का हावच दो बज़े स्टार्ट होगा धाई भी बस सकता है ठीके तो आप लोग मोबाइल खोल के रखिएगा दो धाई बज़े स्टार्ट होगा तो आप देखिएगा रोशन रोशन धया दर्बार में अगर आप आते हो तो यहां पर सब चीज की सुविधाय हैं आपको गदे मिल जाएंगे कंबल लेना चाहो तो वह कुछ पे करके कंबल गदे तो फ्री यह लेते हो तो कुछ उसका सो दोसो चार्जर होगा तो वह देखिए आप ले सकते हो बाकी रहना आपको यहां पे पुरा फ्री है आराम से आप रहें बड़े दर्बार में गद्दे लेके नहाने दोने के सुविधाय हैं खाने के लिए आपको खुछ पे करना रहेगा खर धन्यवाद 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 गुरुजी महराज को प्रणाम आर्पी सिवास्तों जी कह रहे हैं कि मैं बहुत क्यूट लग रही हूं थैंक यू आपि दिवाली हील रहा है कनिक्षा जैस्वाल का इस प्रश्ण है कि पिदिवाली आप से एक सवाल अब पूछना था कि मुक्ती के मुक्ती के चिन का कैसे पता चलता है क्या हम भी जान सकते हैं ठीक है हमारे अंदर अभी वह दिवी दिरिश्टी हमें नहीं है हम नहीं देख सकते गुर्देव की कृपारी तो देख सकते हो बाकि गुर्देव देख लेते हैं आपको पूछ रहा है तो पूछ सकते हो आपने साथ थबन किया मतलब वह अंकित होई गया है उसमें कोई शक नहीं है कि नहीं मिलेगा इसके पांड़े जी प्रॉली सरकार की जय और हैपी दिवाली जी टोकन प्रतिक मेंबर्स को अलग अलग लेना पड़ता है परिवार में अगर दस लोग है तो दसों को टोकन लेना पड़ेगा प्रतिव एक्ति मैं आपसे यहीं कहूंगी पूरे परिवार को लेकर आजाओ लेकिन पीड़ा जिसको बहुत ज़्यादा है उसको आप मिलाईए ठीके निशान कुमार ची कह रहें आप दर्वार में ही मिलेंगी कि हाँ जी भी आमें दर्वार में आपको मिलूंगी ठीके दर्वार में मिलूंगी कारे में बीजी रहती हूं तो समय भी नहीं दे पाती लेकिन आप जब भी समय मिलें आप कोई में ज़्यादा तो अगर आप लोग को मुझसे मिलना है ना तो कब मिल सकते हो मैं 11 बजे के आसपास केंटिंग में जाती हूं आस्ते के लिए और रात को दस साड़े दस बजे में खानी के लिए जाती हूं तो उस समय आप लोग मिल सकते हो उससे पहले तो मुझकिल से मिल पाऊंगी हपी दिवाली हपी दिवाली हपी दिवाली हपी दिवाली सबी को हपी दिवाली धन्यवाद आपको भी धन्यवाद आपको भी जै बाबा की जै बाबा की जी संदीप कुमार जी कह रहे हैं ये कि क्या हमारे आज की दीन देखिए अगर आपके साथ हवन हो चुके हैं तो आज आपके पितर की मुक्ति अवश्य हो जाएगी यंत्र की जो पूजा है वो आपको नवरात्र में अस्ट्रिमी और नौमी की दिन करती है साल में दो नवरात्र आती है उसके दिन दिज मोहन चौहान जी जै बाबा की हपी दिवाली हपी दिवाली हपी दिवाली सलेनर भड़ जी हपी दिवाली क्यम चो क्यम चो तमारा परिवार मर लगो क्यम चो कैसे है अंटी कैसे हो अच्छी लाग रही हो कैसे अंटी कि दिवाली हपी दिवाली हपी दिवाली आचारिया आचारिया आचारिय वी नोच्ष्वी माही बहुत प्यारी लग रही हूँ घन्यवाद घन्यवाद थैंक्यू हप्पीडी वाली हप्पीडी वाली हम कभी भी दर्बार नहीं आए है अपने घर पर ही जैसा अपने अंकल्प नहीं आना एक बार में खा सकते हैं खाओगे तो क्या होगा आपको हजम नहीं होगा पेट खराब हो जाएगा तबित खराब हो जाएगी तो संकल्प भी वैसे ही है कि आप एक साथ में बारा बार करोगों तो कितनी एनर्जी आपके बॉड़ी स्मीक लेगी तो धीरे-धीरे करना है बारा बार करना है मतलब दिन जाए बारा बार करना है दो घंटे पे बीन घंटे पे चार घंटे पे आदे घंटे पे 20 मिनट बाद ऐसे करिए आप ठीके चलिए मैं आप लोगों को बाबा का दर्शन भी करा देती हूं और बाबा को आप लोग भी हपी दिवाली कह दीजिए पर्स में मेरे में देती हूं पर्स में अरे ऐसा मत करो अचा ही लएगा आप सभी लोग बाबा को हापी दिवाली कह दीजिए सुरी दर अर्द जर्द से आया है माम अबतान की दिजिए हाथ शर्द से आया है माम अबतान की दिजिए सुर्वाइब नियुक्ते जितर बुनाजर किरवाइब नियुक्ते जितर बुनाजर बाबा को आज छपन भोग लगने वाला है पूरा दरबार आप लोग देखेंजिए कि अपना प्यार देको रिया वाइब अपलोग गोटी नियुक्ते अपता जलता राकि समें तुसा लग्यां सुर्में कि अच्छाइब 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 कि अच्छाइब कि अच्छाइब कि अच्छाइब अच्छाइब मलस्छाइब कि अच्छाइब कि आच्छाइब कि अच्छार सकाइब पिछोगी बेंदे दुठा सबी कटें देंगे खुशीयों से देंगे जोगी बेंदे द्रया की नजग से पढ़े के सब कहां चलोई के बाबा सब करेंगे मांदे आप सबने बाबा का दर्शन कर लिया और आपने दिवाली बीच भी कर दी बाबा को जो लोग मेरे चैनल से नए जुड़े हैं मैं उनसे कुछ कहना चाहूंगी जो पहली-पहली बार मुझे सुन रहे हैं देख रहे हैं दर बार को देख रहे हैं तो मैं आप सबी लोगों से कहूंगी कि करॉली सरकार का जो दर्बार है यह वात्सक्ति का दर्बार है पुरे ब्रहमांड में ऐसा दर्बार मतलब आप सोच भी नहीं सब कल्पना भी नहीं कर सकते एक ऐसा दर्बार है वात्सक्ति का दर्बार है जहां पे आप जो बोलते हो वो सब आपको तुरंत मिलता है यह मेरा फर्सनल अनुभव बाबा से मैंने जो मांगा उससे कही गुणा मेरे बाबा ने मेरी गुरुदेव ने मुझे दिया हुआ है तो आप सभी केंदर कोई इच्छा है कोई तकलीफ है कुछ बाबा से मांगना चाहते हो, मां से कुछ कहना चाहते हो, तो मा, मा के बारे में तो आप जानते ही हो, मा का दिल कैसा होता है, मा कैसी होती है, बच्चों से कैसे प्यार करती है, आप अपनी मां को ही देख लो, मतलब पुरी दुनिया से मां लड़ जाती है, तो जो पूजने गुरु माता जी हैं, आपके अंदर अगर कोई भी तकलीफ एक कोई भी परिशानी है, आप दरबार आते हैं, मां का तृशूर पकड़के, मां से अगर आप कहते हैं, तो मां तुरंत पूरा करती हैं, और आपको सारी खुशियां मीलती है, किसी के सामने आप मत जाना, हाथ फरलाने, और मां के सामने एक बार आपने छूली फरलाएके मांगे, आप छूली खुश्तियों से भर जाएगी, हर चीज आपको मिलेगा, हर चीज मिलेगी आपको, बाबा माता से आप एक बार मांग के देखिए, लोग ना मांग नहीं पाते, अपनी बाया करके देखो, एक बार आप मांग के देखो हर चीजे, सब कुछ मिलता है, सब कुछ मिलता है इस दरवार में, बाबा ने मुझे दिया है, हर चीज दिया है, हर चीज दिया है, जिसकी मतलब में कलपना भी नहीं कर सकती, मैं उस लायक भी नहीं हूँ, उतनी कुछ इतना कुछ दे दिया है बाबा माता उसको संभाग सकुमें इतना दिया है तो आज दिपावडी का दिन है बाबा माता से आप लोग आपके अच्छे दिन के सुरुआत होगई कभी आप लोग ना भ्रहमित मत होईगा किसी को जल्दी किसी को लेत लेकिन मिलता सभी को है यहां पे खूशिया खूशिया अंधर जॉया कभी नीरास होके ने गया है ठीके तो आप लोगे अंदर कोई पी तकलीफ होगी कोई भी प्यूड़ा होगी, कोई भी इच्छा होगी, कोई मनो कामना होगी, मां से कह देना और मांग देना, मां आपको देना, जरूर देना और आप लोग कहना भी, आपकी कहने से हम लोग ने मांगा, मां ने हमको दिया, हती दिवाली, ठीके और दूसरी बात में आप लोग के साथ बाबा को पाने के बाद दर्बार के जुड़ने के बाद जो अनुभाव आपके साथ हुए हैं वो अनुभाव मुझे आप लोग दीजिए, आपका टेस्टेमोनियल मुझे चाहिए, चमतकार जानने हैं, क्योंकि कही न कही आप और में हम सब वीडियो देखे दर्बा हमारे problems को सुने और हमारी problem को सुनके अपने problems से relate कर पावे कि नहीं इनको समस्य है तो हमें भी समस्या होती है ठीक है तो लोग ना relate करेंगे और आप कि आप से दर्बार आते हैं सोची आप कितने बड़े पुन्ने के भागी बनते हो तो आप आओ और थेंक्यू कहने का ताकि लोग आपके वीडियो से पोजिटीव और दर्बार तब पहुचे देखो मुझे किसी नहीं कहा जब में दर्बार में पहली बार जब मेरा 19 नमंबर को मेरा एक साल पूरा हो जाएगा तो उससे पहले क्या पता कैसे में वीडियो बनाने लगी यूटूपर डाल दी मैंने उससे पहले ही मेरे अंदर प्रिंटना मिलती थी मैं हर बूरे पल को कैप्चर करती थी हर बूरे अच्छे हो या बूरे हो मैंना उसको कैप्चर कर लेती थी तो जब मेरे घर पे बहुत ज़्यादा प्रॉबलम होई तो मैंना उस मतलब आप देख कोई जो लोग नए हैं व उस ताइंक में वीडियो बना लेती थी जह हम लोग घर में बहुत परिशान रहते थे मारा पीटी जगड़ा वगड़ा सब होता था तो सब के वीडियो से बना बना के रखती थी उसके बाद क्या हुआ कि अचानक में प्रेड़ना मिली कि अंदर से कोई कहता था कि जो हमी थे उन लोग सोचते कि लड़का का मन बढ़ गया है गलत संगती हो गई है बिगड़ गया है हमारे दिमाग में अनाप सनाप चीज़े चलने लगती है हम यह नहीं सोचते कि किस वज़े से हो रहा हमको ना उसका जड़ रूट पता नहीं चलता है तो जब बाबा की आई जात बुरा ही बुरा हो तो एक बार तो दिमाग जाता है कि सब्सक्र बेंगोर मैं तो निस उत्ति बढ़ चांब में एक साल के अंदर कैसे वीड़ जाता। अचानक में बहन टोपर अपने क्लास में अपने स्कूल में अपने कॉलिज में टोपर रही लड़की अचानक में डबा हो जाना तो मतलब बहुत थिंकिंग मैं अपने आपको देखती थी कि मैं जब मैं अच्छे से लोगों मेरा बोल ही बंद हो गई बोल नहीं पाती थी तो मैं सोचती थी कि जो हमारे परिवार में जो सबसे बड़ी जिसकी ताकत है वही चीज उसकी वह कॉलिटी ही सब खतम हो रही है क्यों ऐसा हो रहा है तो अगर मैं जा जाकर बताऊंगे तो लोग मुझे पागल समझेंगे कि भ नजा भाई मुझा पहले की तरह हो गया लूर्व सिधा जैसा पहले था या अच्छा हो गया है अब कोई नेगेटीविटी ने बहुत कुछी होती है अच्छा लगता है और यह सब बाबा माता ने मुझे दिया है तो बहुत कुछ मुझे दर बार ने दिया मैं आप लोग क तो भी यही कहूंगी कि आप लोग के साथ भी अच्छा हो रहा है तो दुनिया को बताओ आप लोग ठीके हपी डिवाली रवी राजी हपी डिवाली आपको भी और आपके परिवार को भी परिवाशनाव जी एक रुकेस्टे आपके प्लीस गुरु जी से बोले कि संकर्प कर जी ये वो हम चेंज़ ठीके तम्हें आपके वीदा दीजिए एक रॉली सरकार के जय बोलके और अभी थोड़े देर बाद हवन होगा दो बज़े तक तो आप लोग हवन को देखिएगा आपके जीवन में बाबा माता भेट सारी खुश्यां लेके आएंगे तब अच्छा होगा जो लोग मेरा नंबर मांग रहे हैं रुप्या करके आप लोग चैनल को ज्वाइन करें वहां पे कम्यूंटी पोस्ट दिया रहेगा वहां पे आपको नंबर मिल गाएंगे ओके ज